आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ हरी मिर्च की अचार की ये सुपर टेस्टी recipe. इतना टेस्टी बनेगा, आप उंगलियाँ चाट चाट के खाओगे। बहुत ही आसान तरीके से बनेगा और साल दो साल आप स्टोर करके रखेंगे फिर भी ख़राब नहीं होगा, बहुत ही पसंद आएगा। मैं प्रीति और Nutriveggies channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, ये वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है। शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने 250 ग्राम हरी मिर्च। इस तरीके का मिर्ची के अंदर कोई डैमेज हो तो आप उसे निकाल देना, अचार में इस्तेमाल नहीं करना। मिर्ची को धो करके डंठल तोड़ करके मैंने रात भर पंखे के नीचे डाल दिया है। हवा से अच्छी तरीके से इसका मॉइस्चर सूख गया है। इस तरीके की डार्क कलर की यानी कि गहरे हरे रंग की मिर्च लेंगे तो अचार बढ़िया बनेगा, काफ़ी दिन तक ख़राब नहीं होगा। तो मिर्ची सूख गया है, धुल गया है और डंठल भी तोड़ दिया है मैंने। मिर्च को बिल्कुल छोटे छोटे में काटूंगी, जैसे कि सब्जी वगैरह में डालने के लिए काटते हैं ना, मैं आज इस तरीके से काट करके अचार बनाऊंगी। आप अपनी पसंद के शेप साइज इसका तैयार कर सकते हैं, छोटे काट सकते हैं या लंबे लंबे चीरा लगा करके तैयार कर सकते हैं। आज मैं अलग तरीके से छोटे छोटे ऐसे सर्व करने में बहुत अच्छे से आता है। थोड़े से सर्व कीजिए और इसे चटाके से खाइए। तो एक बाउल में डालेंगे और डालेंगे एक चम्मच नमक और डालेंगे नींबू का रस दो चम्मच। वीडियो पूरी देखिएगा, सिर्फ नींबू के रस से इसे नहीं बनाना है, थोड़ा सा एक ट्विस्ट भी है तो इसे देखेंगे तभी पता चलेगा। अच्छे से नमक और नींबू का रस मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा करके इन्हें छोड़ देंगे दो से तीन घंटे के लिए, कम से कम टाइम हो तो चार पाँच घंटे के लिए छोड़ दीजिए। और मसाले देख लेते हैं। एक चम्मच मैंने मेथी दाना लिया, ये जो चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ इसी से लीजिएगा। लगभग पौना चम्मच जीरा के दाने और एक से डेढ़ चम्मच, दो चम्मच भी ले सकते हैं। सौंफ का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो दो चम्मच लगभग यहाँ पर सौंफ लिया है। मोटे मसाले हैं इसलिए पैन में डाल करके मैं इन्हें भून रही हूँ। बहुत ज़्यादा भूनेंगे नहीं, हल्का सा क्रिस्प हो जाए, गर्म हो जाए, फिर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि पैन गर्म है। इसमें डाल देंगे हम सरसों के दाने। सरसों पीली वाली, राई या फिर ये काली वाली भी ले सकते हैं। फैला करके इन्हें भी गर्म होने देंगे। जब ठंडा हो जाए तो मिक्सी के जार में हम डाल करके इसको मोटा मोटा खरदरा सा पीस लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। मिर्च के अचार का मसाला महीन नहीं पीसिएगा, इस तरीके से खरखर पीसिएगा तभी टेस्ट अच्छा आएगा। यहाँ पर लिया है मैंने थोड़े से अदरक और एक लहसुन के दाने। अदरक को धो करके सुखा लिया है मैंने, इसे ग्रेट करके तैयार कर लेंगे। लहसुन अदरक दोनों ग्रेट हो चुका है। अब यहाँ पर सरसों का तेल लगभग एक कप, चाय के कप होता है ना, उसे एक कप मैंने डाला है, लगभग 150 ग्राम होगा। तेल को अच्छे से धुआं उठने तक गर्म करेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। टेम्परेचर कम हो जाए तो अदरक और लहसुन जो है ग्रेट किया हुआ डाल देंगे और डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग।
हींग ज़रूर से डालिएगा, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, खुशबू आती है। और एक चम्मच यहाँ पर अजवाइन और कलौंजी मिक्स करके लिया है, दोनों आधा आधा चम्मच है। तो एक साथ ही मिक्स करके रखती हूँ मैं सब्जी वगैरह में डालने के लिए, तो एक चम्मच इसमें से डाला है। अब मसाले को, तेल को ठंडे होने देते हैं और मिर्ची पर से ढक्कन हटा दिया है मैंने। और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा पानी निकल गया है, मिर्च का पानी है, नींबू का हमने जो रस डाला है वो है, नमक है। तो इस पानी को मैं रिमूव कर दूँगी, इसे हटा देंगे। फिर इससे क्या होगा, अचार सड़ेगा नहीं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। काफ़ी दिन तक रखना है तो ये काम ज़रूर कीजिएगा, सारे पानी इसका निकाल दीजिए। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चम्मच कलर के लिए। पिसे हुए मसाले को हम डाल देंगे। आपको इच्छा हो तो कुछ दाने मसाले भी डाल सकते हैं। यहाँ पर दो चम्मच मैंने विनेगर लिया है। घर में जो भी सिरका हो, विनेगर हो, आप डाल सकते हैं दो चम्मच। और नमक डाला है मैंने एक चम्मच, क्योंकि पहले भी डाला हुआ है, थोड़ा नमक का जो पानी निकला था वो निकल गया, फिर भी उसमें नमक तो फिफ्टी परसेंट है ही, तो नमक कम ही डालें। और ये जो हमने तेल गरम करके ठंडा किया था मसाले वगैरह, उसको डाल देंगे और अच्छे से अचार को हम मिक्स कर देंगे। बस इतने ही देर में, इतने ही काम में साल दो साल चलने वाला मिर्च का अचार आप बना सकते हो। तो यहाँ पर ये अचार मिक्स हो गया, आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट दिख रहा है। अब इस पर एक कपड़ा ढक देंगे, धूप हो तो डाल दीजिए, नहीं तो एक से दो दिन के लिए ठंडा में ही रहने देंगे। अब कपड़ा हटा रही हूँ मैं, एक ही दिन हुआ है क्योंकि मैंने मिर्ची को छोटे छोटे काटा था। तो यहाँ पर देख सकते हैं अचार बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है, अच्छे से मिक्स हो गया है, सॉफ्ट हो गया है, गल गया है और अभी इसे खा सकते हैं, बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम कांच के बाउल में स्टोर करते हैं। कांच का बाउल ले लीजिए, बोतल ले लीजिए, बर्नी ले लीजिए, इस तरीके का कोई बर्तन ले लीजिए। तो ऐसे नहीं डालेंगे, एक कोयला गरम करेंगे और इस तरीके से एक प्लेट में सिल्वर पेपर डाल करके कोयले के ऊपर हम थोड़ा सा घी डाल देंगे। हींग भी डाल सकते हो, जो भी हो घर में वो डाल सकते हो। और बर्नी को उल्टा करके इसमें धुआं भरने देंगे, अचार खराब भी नहीं होगा इससे और बहुत अच्छा स्मोकी सा फ्लेवर आएगा, टेस्ट आएगा, खुशबू भी डब्बा खोलते ही आपको मजबूर हो जाना पड़ेगा खाने के लिए। और हर खाने का स्वाद अचार बिल्कुल परफेक्ट करता है। कभी भी सब्जी फीकी लगती है, उसमें टेस्ट नहीं आता, तो इसमें से आधा चम्मच डालिए और खाइए। बिना सब्जी का भरपेट इसे रोटी खा सकते हैं। छोले भटूरे हो, रोटी हो, पूड़ी हो, सबके साथ बहुत अच्छा लगता है अचार खाने में। और जैसे जैसे टाइम बीतेगा, दस से पंद्रह दिन होगा, तीखापन बिल्कुल कम हो जाएगा, हल्का सा तीखा चटपटा खट्टा अचार हो जाएगा। ढक्कन लगा करके ठंडा में ही रखेंगे, धूप में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अचार अभी से तैयार हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट।
इसको बनाइए, खाइए और कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में अपने विचार शेयर कीजिएगा। आप mirchi ka achar kse banate हैं ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।